देश का सिरमौर कहे जाने वाले Jammu-Kashmir में जल्द ही विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। इसे लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। बीजेपी भी घाटी में सत्ता हासिल करने के लिए जोर लगा रही है। इसी के तहत केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah Mission Kashmir पर एक बार फिर से एक्टिव हो गए हैं। इस दौरे को बीजेपी के हार के डर के तौर पर देखा जा रहा है। Jammu-Kashmir की सियासत दूसरे राज्यों से बिल्कुल अलग है। यहाँ जनता की नब्ज को टटोलना जितना मुश्किल है, उतना ही उनके दिल में बसना। इसलिए राजनीतिक दल चुनावी बिगुल बजने से पहले ही घाटी में अपना दबदबा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जहां एक तरफ विपक्षी दल महागठबंधन को नया रूप देकर चुनाव जीतने की जुगत में है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के माथे पर भी शिकन बढ़ती जा रही है। यही वजह है कि खुद Amit Shah लगातार घाटी का दौरा कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शाह एक दो अक्टूबर को Jammu-Kashmir का दौरा करने वाले हैं। वो एक अक्टूबर को जम्मू के राजौरी में और दो अक्टूबर को कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में जनसभा को संबोधित करेंगे। Amit Shah की इस यात्रा के साथ ही Jammu-Kashmir में बीजेपी के चुनाव प्रचार अभियान की शुरुआत हो जाएगी। शाह उपराज्यपाल Manoj Sinha के साथ हाई लेवल सुरक्षा बैठकों की सह अध्यक्षता भी करेंगे। इस दौरान वो जातीय समीकरण साधने की भी कोशिश करेंगे। पार्टी सूत्रों के हवाले से खबर है कि शाह पहाड़ी भाषी समुदाय के लिए आरक्षण की घोषणा कर सकते हैं। इसके जरिए पार्टी वोट बैंक को बढ़ाने की कोशिश करेगी। दरअसल जम्मू के पुंछ, राजौरी जिले और घाटी के बारामूला जिले में पहाड़ी भाषा समुदाय के लोग बड़ी तादाद में हैं। यही वजह है कि पार्टी ने अनुसूचित जनजाति से जुड़े गुर्जर बकरवाल मुस्लिम समुदाय से आने वाले Ghulam Ali Khatana को भाजपा ने हाल ही में राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है। गुर्जर बकरवाल Jammu-Kashmir में एसटी में आते हैं और इनमें हिंदू एवं मुस्लिम दोनों होते हैं। बहुसंख्यक आबादी मुस्लिमों की ही है। कश्मीर में मुस्लिमों के बीच पैठ बनाने की कोशिश के तहत बीजेपी बकरवालों को साध रही है। अब बीजेपी ने जातीय समीकरणों को साधने का प्लान तो बना लिया है, लेकिन देखना होगा कि क्या जनता उसके झांसे में फंसेगी या नहीं। dblive ki report.